दोस्तों, बैंकर भाइयों, छः दिन पहले मैंने एक वीडियो डाली थी कोरोना इंजेक्शन के आफ्टर प्रिकॉशंस। कोरोना इंजेक्शन लगने के बाद क्या क्या प्रिकॉशंस करने चाहिए, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की गाइडलाइंस मैंने बताई थी। लेकिन उस वीडियो हज़ारों लोगों ने उसको देखा है, काफ़ी कमेंट्स आए हैं और काफ़ी ईमेल्स आई हैं, काफ़ी लोगों ने मेरे फेसबुक पर भी, मेरे पेज जो है अरोड़ा सॉल्यूशन पेज के ऊपर भी बहुत कुछ लिखा है और कुछ लोगों ने फ़ोन पर बात भी करी है कि अरोड़ा जी हमारे को वीडियो बना के और बताइए कि कोरोना के इंजेक्शन के कई सवालों के जवाब, कई प्रश्नों के जवाब वीडियो में आप दे नहीं सके, वीडियो लंबी हो गई है, हमारे कुछ प्रश्न रह गए हैं। तो मैंने उनको यही फ़ोन पे बताया है और ईमेल पे भी यही बताया है, भाइयों मैं डॉक्टर नहीं हूँ, सारे व्यूअर सारे सब्सक्राइबर, मैं तो बैंकर हूँ, बैंकिंग का चैनल है ARORA SOLUTION, कोरोना का चैनल नहीं है। मैं कोरोना स्पेशलिस्ट नहीं हूँ, मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मैं केमिस्ट नहीं हूँ, मैं आरएमपी नहीं हूँ, मैं आयुर्वेदिक डॉक्टर नहीं हूँ। I have never been a doctor, never been a chemist, never been any course in medical line, never been a health worker. दूसरी बात रिक्वेस्ट है कि लोग झोला छाप डॉक्टर जो फुटपाथ पे बैठे होते हैं, रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर होती हैं, झूठी डिग्री होती है, नकली डिग्री लेके डॉक्टर बन जाती हैं। मेरे पास तो नकली डिग्री भी नहीं है, तो मेरी राय की कोई वैल्यू नहीं है कोरोना के बारे में। पर उन लोगों की जो इंसिस्टेंस है, ट्रस्ट है, विश्वास है, तो मेरे व्यूअर्स ने बार बार कहा है कि हम आपके पास डिग्री है या नहीं है, आप डॉक्टर हैं या नहीं है, आप जो एडवाइस देंगे वो बहुत वैल्यूएबल होगी, हम उसको मानेंगे। तो इतनी बड़ी जिम्मेवारी जब मेरे ऊपर डाल दी है, तो मैंने इस वीडियो को बनाने से पहले कोरोना की तह तक जाना पड़ा। कोरोना कैसे आया, कहाँ से आया, सौ साल पहले भी ये आया था, ऐसा ही वायरस था, तो उसका क्या रिज़ल्ट था। तो कोरोना के इंजेक्शन के बारे में कुछ सवाल हैं, तो इसलिए मुझे सारी कोरोना के इंजेक्शन की जो सिस्टम है, क्या क्या उसके अंदर डाला गया है, सारा उसको पढ़ना पड़ा। और W health W H O world health organisation की गाइडलाइंस भी मैंने देखी, और कुछ बातों के लिए मेरे को भी समझ नहीं आई, कुछ कन्फ्यूज़न थी, इसलिए तीन डॉक्टर्स इंडिया के रिनाउंड डॉक्टर हैं तीन, उनको मैंने टेलीफोन पर कंसल्ट भी किया और उन्होंने जो मुझे जवाब दिया है, आज मैं अपने क्वेश्चन में आपको उसका रिप्लाई में वो उनका रेफरेंस तो चलो नाम तो नहीं बताऊंगा, लेकिन उनसे जो गाइडेंस मिली है, मुझे ज़रूरत पड़ी कि सही गाइडेंस देनी है, क्योंकि अरोड़ा सॉल्यूशन जो देता है वो सच्ची खबर होती है, सच्चा है। हम तो यूट्यूबर भी पक्के नहीं हूँ, डॉक्टर तो क्या, मैं सही मानों में यूट्यूबर भी पक्का नहीं हूँ। आज के यूट्यूबर ऊपर कुछ लिख देते हैं थंबनेल में, बीच में कुछ और होता है। ऊपर लिख देते हैं अमिताभ बच्चन मर गया है, बीच में कहानी कुछ और होती है। लेकिन हमने जो ऊपर लिखा है थंबनेल में वही अंदर होता है और सच होता है, ऑथेंटिकेटेड होता है। तो इसलिए भाइयों, आज मैं आपके प्रश्नों के जवाब देता हूँ, वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मैं जल्दी आपको निपटाऊंगा। तो बहुत लोगों के मैसेज हैं, कमेंट्स हैं, फेसबुक पे कमेंट्स हैं, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, किसी ने कोई कसर नहीं छोड़ी है कि इतने बड़े डॉक्टर को 200 फ़ोन रोज़ आते हैं, तो मेरा तो एक रिकॉर्ड ही उन्होंने कर दिया है कि इतने ईमेल्स आ जाना एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड होता है। तो चलो जी, सबसे पहले तो ये जो है, बहुत लोगों ने ये प्रश्न जो पूछा है कि एक ने भाई ने ये प्रश्न पूछ लिया है कि मैं कोरोना पॉजिटिव हो चुका हूँ। देखिए, मैं कोरोना पॉजिटिव हो चुका हूँ अरोड़ा जी, मैं इंजेक्शन लगा लूँ? मैं कोवैक्सीन या कोविशील्ड या स्पुतनिक जो आ गया है, इनमें से जो इंजेक्शन है मैं लगवा लूँ? तो देखो भाइयों, पहले सीधी बात समझ लो, बार बार गवर्नमेंट बता रही है, टीवी पर बता रही है, डॉक्टर बड़े बड़े बता रहे हैं कि कोरोना का इंजेक्शन जो है कोरोना का इलाज नहीं है। कोरोना हो जाए उसके बाद आप दोनों इंजेक्शन इकट्ठे लगवा लो, तीनों लगवा लो, एक एक करके लगवा लो, कुछ भी इसको कंट्रोल नहीं कर सकता है। This is a precaution only, this is a immunity booster injection. इस बात को समझते जाओ, इम्यूनिटी बूस्टर है, इम्यूनिटी क्रिएट करके इसने कोरोना से आपको बचाना है। अगर कोरोना हो चुका है तो भाइयों, आपको सबसे पहले 14 डेज़ क्वारंटाइन में, आइसोलेशन में रहें और दोबारा टेस्ट करवा के नेगेटिव आएँ। नेगेटिव आने से 30 दिन बाद 30 डेज़ और वेट करनी पड़ेगी, क्योंकि उसमें इम्यूनिटी हो जाती है, बढ़ चुकी होती है। एक बार कोरोना के अटैक के बाद आपकी बॉडी यूज टू हो जाती है, इसलिए उसको फिर 30 दिन के नॉर्मल होने के लिए उसके बाद आप इंजेक्शन लगवाएं, क्योंकि दोनों इम्यूनिटी बूस्टर हो जाएंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। तो इसलिए भाइयों 30 डेज़ और 14 डेज़, 44 डेज़ आपने वेट करनी है टोटल कोरोना अगर हो चुका है तो। नेगेटिव आने के बाद 30 डेज़ के बाद इमीडिएटली नहीं आज नेगेटिव हो गया, रिपोर्ट आ गई तो सीधा डिस्पेंसरी जाओ इंजेक्शन लगवा लो, वो नहीं करना है काम, तो आपका नुकसान हो जाएगा।
दूसरा प्रश्न जो पूछा है, आजकल देखो सभी मैसेज लेके जा रहे हैं, कोर्ट केसेस बड़े बढ़ गए हैं, कंज्यूमर कोर्ट में केस लग गए हैं। मेरे दो तीन एडवोकेट दोस्त हैं चंडीगढ़ में, दिल्ली में और कई और शहरों में, जिन्होंने बताया है कंज्यूमर कोर्ट में केस बढ़ते ही जा रहे हैं। जिन्होंने इंजेक्शन लगवाया है उन्होंने एक केस कर दिया कि मेरी नज़र कमज़ोर हो गई है, आई साइट वीक हो गई है। उसने बताया कि मेरा आधा नंबर था, अब ढाई नंबर हो गया है, तो दस लाख का क्लेम उसने डाल दिया है। एक लेडी बाल झड़ने का केस कर रही है चंडीगढ़ में कि मेरे बाल सारे झड़ गए हैं, दस लाख का क्लेम उसने भी डाल दिया है। तो ऐसे कई केस क्लेम के आ गए हैं कंज्यूमर कोर्टों के पास। वकील बहुत बिजी हो गए हैं और बहुत केस बढ़ते ही जा रहे हैं और गवर्नमेंट के ऊपर करोड़ों अरबों रुपए की लाइबिलिटी खड़ी हो जाएगी जब जब तक ये इंजेक्शन लगेंगे। और नर्सिंग स्टाफ से, हेल्थ वर्कर से मिस्टेक्स भी बढ़ी हुई हैं। रोज़ आप सोशल मीडिया पर वीडियोस देखते हो। एक लेडी जो आई है इंजेक्शन लगवाने के लिए, एक इंजेक्शन उसको लग गया, बीच में उस नर्स को कोई मोबाइल पे फ़ोन कॉल आ गई, उसने एक मिनट फ़ोन पे बात करी। वो लेडी जिसने इंजेक्शन लगवाया था वो वहीं बैठी रही, उसको ये नहीं पता चला कि मेरा इंजेक्शन लग चुका है, मैंने उठना है, दूसरे की बारी है, तो नर्स ने दोबारा इंजेक्शन लेके उसको फिर लगा दिया। तो ऐसा ही ये भी मैसेज आ गया। दूसरा भी आपने देखा है कि इंजेक्शन का जो लिक्विड है अंदर, वो अंदर नहीं भेज रहे हैं, सिर्फ नीडल लगा के इंजेक्शन बाहर निकाल रहे हैं और बाद में उसको इंजेक्शन को बेच देते हैं। तो ये भी ऐसी ऐसी कहानी है, रोज़ आपके सामने पिक्चर आ रही है। हेल्थ वर्कर्स की जो पोजीशन है वो आपके सामने होती है। और डेड बॉडीज़ भी हमारे हेल्थ वर्कर गिनने में फेल हो गए, हमारे डॉक्टर लाशें भी नहीं गिन सके। ये हमारे देश का हाल है। सत्तर आदमी एक हॉस्पिटल में मर गए हैं, पेशेंट मर चुके हैं, तो उसकी सिक्सटी सेवन लाश डेड बॉडीज रिकवर हुई हैं, तीन लाशें गुम हैं। मॉर्चरी में तीन लाशें नहीं मिल रही हैं, तीन लाशें कम हो गई हैं। तो ये हमारी दुर्दशा है। तो हाहाकार मची हुई है, महामारी में बहुत तबाही मच चुकी है। दिल्ली, बॉम्बे, नागपुर, कई सिटी बहुत नटोरियस हो चुके हैं कोरोना में, ऑक्सीजन की कमी के कारण। इसलिए खालसा एड ग्रुप ने दिल्ली में ऑक्सीजन का लंगर लगा दिया है। गुरुद्वारा में जो निज़ामुद्दीन के पास है, उस गुरुद्वारे में भी उन्होंने लंगर लगाया ऑक्सीजन के सिलेंडरों का, और कारों में ट्रीटमेंट हो रहा है। कार में पेशेंट को लिटा कर जो ऑक्सीजन लगाई जा रही है, क्योंकि उनको हॉस्पिटल में बेड नहीं मिल रहा है। तो सभी को आगे आना चाहिए ऐसे समय में, तो कोरोना की महामारी से बचाना चाहिए। दूसरी राय ये पूछी गई है कि हम कोवैक्सीन लगवाएं कि कोविशील्ड लगवाएं या स्पुतनिक लगवाएं। स्पुतनिक जो अभी अभी नया नया इंडिया में आया है, तो उसके बारे में देखिए भाइयों, मैं तीनों का सारा केमिकल्स की स्टडी करी है, ऑलमोस्ट सेम ही पोजीशन है।
कोई 94 परसेंट सिक्योरिटी कह रहा है, कोई 95 परसेंट सिक्योरिटी कह रहा है। तो इसलिए सारे इंजेक्शन सेम है। देखिए, इम्यूनिटी के तरफ जाइए, अगर चॉइस करने लगे ये सूट नहीं है, लेडी जैसे सूट की सिलेक्शन करती है, ये कलर ले लूँ, वो ले लूँ, वो कपड़ा वो नहीं है, ये केमिकल्स है, केमिकल रिएक्शन अंदर जाके तीनों ने सेम ही करना है। सिर्फ सिक्योरिटी का पर्पज़ है। इम्यूनिटी 94 परसेंट गारंटी देता है, वो 95 परसेंट गारंटी देता है। फाइज़र जो है वो काफ़ी ज़्यादा गारंटी देता है। तो इसके बारे में तो सबसे बेस्ट जो है तीनों में से जो अगर है तो कोविशील्ड है, जो मैंने स्टडी के बेस पे डॉक्टरों की राय लेकर मैंने, डॉक्टर तो कहते हैं सभी बराबर है, लेकिन मैंने फिर उसके आगे थोड़ी स्टडी करी तो देखा कि कोविशील्ड दोनों से थोड़ा बेटर, वन परसेंट बेटर कह लो, उनसे बेटर है। तो इसलिए कोविशील्ड जो अगर मिलता है तो ज़रूर लगवाएं। बाकी नंबर दो कोवैक्सीन जो है, स्पुतनिक है, सभी लगवाना ज़रूरी है। मकसद यही है कि लगवाना है, प्रिकॉशन है, बचना है, कोरोना की महामारी से बचना ज़रूरी है। तीसरा है no intoxication for 45 days. सभी ने पूछा है कि कितने दिन ड्रिंक नहीं कर सकते, बियर नहीं पी सकते, तो इसके मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ भाइयों। 45 दिन W H O World Health Organization कह रही है कि 45 दिन की हर एक नशे की ब्रेक है, चाहे वो वाइन है, चाहे वो बियर है, चाहे वो विस्की है, चाहे वो जिन है, चाहे वो ब्रांडी है, जैसा भी गुटखा भी है, जर्दा भी है, उससे भी बचना है, क्योंकि इम्यूनिटी पंद्रह दिन पहले डाउन हो जाती है और जो नशे हैं वो इम्यूनिटी को और डाउन करते हैं। तो इसीलिए कोरोना वायरस का अटैक इन बिटवीन ना हो जाए, ऑक्सीजन की कमी ना हो जाए, इसलिए उससे बच के रहना है, नशे से बच के रहना है, किसी तरह का भी नशा नहीं करना है। उसके आगे एक और सवाल है जो भी चालीस पैंतालीस लोगों ने ये पूछा है कि इंजेक्शन के बीच, पहले इंजेक्शन और दूसरे इंजेक्शन के बीच में गैप कितना होना चाहिए। कोई डॉक्टर चार हफ्ते कहता है, कोई छः हफ्ते कहता है, कोई आठ हफ्ते कहता है। डॉक्टरों की राय भी डिफर कर रही है। लोगों ने कोविन के ऊपर, कई और ऐप्स के ऊपर भी देखा है आपने, किसी की जो डेट आई है चार हफ्ते बाद की आई है, किसी की छः हफ्ते बाद की आई है, किसी की आठ हफ्ते बाद की आई है। देखिए सबका रूल है, उसको इम्यूनिटी बूस्ट करने में पहले वो डाउन आ जाता है, बाद में वो अप हो जाता है। उसको डाउन करने में और अप होने में टाइम चाहिए। तो इसलिए सिक्स वीक्स, ना चार हफ्ते अच्छा है ना आठ हफ्ते अच्छा है, six weeks is a ideal break. Forty two days की ब्रेक आइडियल ब्रेक है जिसकी मैंने स्टडी करी है। अगर मेरे के ऊपर ट्रस्ट करते हो तो छः हफ्ते की ब्रेक दो इंजेक्शन के बीच में ज़रूरी है।
उसके आगे जो ब्लड क्लोटिंग के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है कि ब्लड क्लोटिंग हो सकती है, देखिए ब्लड क्लोटिंग कहीं भी नहीं हुई है। ओनली वन केस, एक दिल्ली में केस हुआ है जिस केस में एनाल्जेसिक इंजेक्शन लगने के बाद या जो फाइज़र के बाद क्लोटिंग का केस जो आया है तो उसका, लेकिन बाद में ये पता चला there was a different reason. Comorbidity होती है, कैंसर है, उसको बाईपास सर्जरी हुई है, या उसको शोल्डर कैंसर है, या उसका ब्रेन कैंसर है, या ब्रेस्ट कैंसर वाले को ब्लड क्लोटिंग कुछ हुई भी है तो एक दो केसेस में है। That is very negligible, blood clotting नहीं हो सकती है। इस इंजेक्शन का ब्लड क्लोटिंग के साथ कोई लिंक नहीं है। ये कोरोना में सिर्फ इम्यूनिटी बूस्ट करता है और किसी तरह की कोई छेड़खानी बॉडी में नहीं करता है। तो this is the best injection. इसमें कोई मिथ, जो मिथ है जो सोशल मीडिया पर आप देखते हैं, ये हो गया वो हो गया, कंज्यूमर कोर्ट में केस लगा दिया, ये वो लोग हैं जिनके साथ एक दो परसेंट गलतियां हुई हैं, ठीक है, इंसान से गलती हो जाती है, कुछ एबनॉर्मेलिटी बॉडी में पहले ही होती है, तो उन्होंने क्लेम करने के लिए क्लेम झूठे भी हैं सच्चे भी हैं, ये नहीं कहता कि सारे सच्चे हैं, बीच में झूठे लोगों ने भी क्लेम डाल दिया है। उनको पता है दस लाख का क्लेम करेंगे दो लाख रुपए मिल जाएगा, तीन लाख मिल जाएगा, तो इस हिसाब से वो लालची लोग भी बीच में बैठे हैं। तो कोई ब्लड क्लोटिंग को नहीं इसको मान के चलना कि ब्लड क्लोटिंग करता है, डिफरेंट रीजन हो जाते हैं, ये भी ठीक है। उसके बाद जो आता है इन्फेक्शन जो है, वो इंजेक्शन के बीच में छः हफ्ते का गैप होना चाहिए। तो पांचों क्वेश्चन के जवाब मेरी तरफ से हो चुके हैं। और भी कोई क्वेश्चन आएंगे तो उसका भी मैं जवाब दूंगा, लेकिन बहुत क्वेश्चन का ढेर है, बहुत लोगों की वहम है, बहुत लोगों का ऑक्सीजन के बारे में भी पूछा गया है कि ऑक्सीजन क्यों कम होती है, क्या कारण है, तो इसके भी डिफरेंट रीज़न हैं। इसको बचने के लिए भी कई और देसी उपाय आ चुके हैं। माउथ फ्रेशनर को मुंह में चार मिनट घोलने को घुमाने के बाद ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाता है। तो आपने, मैंने ऑक्सीमीटर अपनी उंगली पे लगा के देखा है और माउथ फ्रेशनर मुंह में डाला है तो ऑक्सीजन बढ़ गई है, मेरी 94 आई थी और 97 हो गई, एक मिनट के अंदर अंदर 97 हो गई। जिनके घर में नीम का पेड़ है, जिनके घर में तुलसी का पेड़ है, जिनके घर में कड़ी पत्ते का है, और इनके बीच जो घर में लगे हैं उनके घर का जो ऑक्सीजन लेवल है बहुत अच्छा रहता है, तो उनकी ऑक्सीजन कम ही नहीं होती है। तो ये कई तरीके हैं, देसी दवाइयाँ निकल आई हैं। अब तो ये कहते हैं कि पंपकिन सीड जो हैं, पंपकिन सीड कद्दू के बीज जो हैं, एक हज़ार रुपये किलो है बाज़ार में। इसकी जो गिरियाँ होती हैं, रात को इसको पानी में भिगो लो और सुबह खाओ तो ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाता है। तो ये भी चीज़ें आ गई हैं, कई आयुर्वेदिक डॉक्टर्स ने और भी नुस्खे निकाले हुए हैं तो ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाती हैं। नेबुलाइज़र हैं, माउथ फ्रेशनर हैं, कुछ और भी चीज़ें जो नेज़ल ड्रॉप्स हैं, होम्योपैथिक की एक दवाई आ गई है, उसका नाम मेरे को याद नहीं है, वो नाक में ड्रॉप डालने हैं तो ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाता है।
तो इसलिए ऑक्सीजन लेवल की जो बात है वो बहुत लंबी बात है। तो इसलिए हम तो मेरे ख्याल में ये पाँचों छः क्वेश्चन का कोरोना के बारे में जवाब हो गया है। तो मुझे आशा है, लेकिन इसको ऑथेंटिकेटेड नहीं मानना है। I am not a doctor, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ। आपने जो भी जिनके पास बाईपास सर्जरी है, जिनके स्टंट डले हैं, एंजियोप्लास्टी हो गई है, जो ब्लड थिनर ले रहे हैं, खून को पतला करने की गोलियां ले रहे हैं, वो अपने डॉक्टर की राय लें। खून को पतला करने वाला भी मैं कहता हूँ कोरोना इंजेक्शन ले सकता है, किसी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। खून को पतला करना ये खून ब्लड हार्ट के लिए है, कोरोना के जो इम्यूनिटी बूस्टिंग करनी है उसको डैमेज नहीं करता है। लेकिन फिर भी मैं गारंटी नहीं देता। फिर भी आप कहते हैं जिनकी बाईपास सर्जरी हुई है, जिनको कैंसर है, जिनका और भी कोमॉर्बिडिटी है, किसी तरह की माइग्रेन का अटैक होता है, जिनको मिर्गी का दौरा पड़ता है, तो ऐसी ऐसी चीज़ है वो अपने डॉक्टर की राय ज़रूर लें। व्हाट्सएप पर लिख के उनसे राय लेने के मैंने एंजियोप्लास्टी डेट को करवाई है, मेरे को इतने स्टंट पड़े हैं या मेरी बाईपास सर्जरी हुई है, तो उसके लिए मैं क्या करूं, क्या मैं कोरोना का इंजेक्शन ले सकता हूं? क्योंकि वहाँ जाके जा देखते हो डॉक्टरों के पास रश लगा हुआ है, वो कोई गाइडेंस नहीं दे रहे हैं, कुछ नहीं पूछते हैं क्या है क्या नहीं है, बस आप रजिस्ट्रेशन करो, इंजेक्शन लगवाओ और घर जाओ। कुछ नहीं कहते कि वेट करो, घंटा वेट करो, आपको कुछ हो ना जाए, कुछ करने के लिए तैयार नहीं है। ये सरकारी डॉक्टरों की हालत जो है हमारी हम देख ही रहे हैं, सभी को पता चल गया, लाशों का ढेर लग गया है। तो सभी तरह के लोग देश में होते हैं, सभी तरह के ड्यूटी डिस्चार्ज करने वाले होते हैं। तो ऐसा ही है। तो मेरा ख्याल में ये सभी क्वेश्चन का जवाब आ चुका है। तो बाकी जो है राय लेनी है तो मेरी राय ना लें, स्पेशलिस्ट बैठे हैं, कोरोना के स्पेशलिस्ट डॉक्टर बैठे हैं। तो बाकी I am thankful to you for having trust on me. मैं सभी व्यूअर, सभी सब्सक्राइबर का बहुत धन्यवादी हूँ कि इतना ट्रस्ट मेरे ऊपर किया गया है, इतना विश्वास किया गया है। एक नॉन मेडिकल स्टाफ जो है, मेडिकल लाइन का आदमी जिसने मेडिकल के साथ दूर का रिश्ता नहीं है, उसके ऊपर ट्रस्ट करना कि आप जो वीडियो में बताओगे हम उसको मानेंगे, तो ये बहुत बड़ी बात है। ये मेरे बहुत बड़ा सत्कार मेरे को दिया गया है, बहुत बड़ा ऑनर दिया गया है, तो मैं आप सभी का बहुत धन्यवादी हूँ। और दोस्तों, मैंने एक और चैनल बनाया है स्लीप म्यूज़िक के, relaxing music, meditation music, calm music, godly music. उस चैनल का नाम है deep nap zone. YouTube channel है deep nap zone, N A P nap. तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। चार वीडियोस उसके ऊपर डाल दी गई हैं स्लीप म्यूज़िक के बारे में, जिनको नींद नहीं आती है, जिसका मन बेचैन है, जिनको रात को पासे करवटें ले रहे हैं, सोते नहीं हैं, दवाइयाँ ले रहे हैं, दवाई खा के भी नींद नहीं आ रही है। ऐसे लोग हैं गोली खाने के बाद नींद नहीं आ रही है।
तो देखिए उस स्लीप म्यूज़िक को सुनिए, डीप नैप जोन को विजिट करिए, यूट्यूब चैनल उसको सब्सक्राइब भी करिए। उसके बाद मैं कई तरह की म्यूज़िक डालूंगा, कई तरह के मैं आपको अपने विचार बताऊंगा। तो मुझे आशा है कि इस वीडियो बनाने का लाभ तभी है ताकि मेरे पास फिर दोबारा कमेंट्स ना आएँ, ईमेल्स ना आएँ, मेरे को पास फेसबुक पे कमेंट्स ना आएँ कि कोरोना के बारे में। तो इसलिए आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो और सब्सक्राइब का बटन भाइयों बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब का कोई खर्चा नहीं है। ये लाल रंग का है, इसको ज़रूर दबा दो। अपने दोस्तों मित्रों से भी इसको दबाओ। आप चैनल पे नए हैं तो ज़रूर दबाओ, जो पुराने हैं वो तो दबा ही चुके हैं, तो इसलिए अपने दोस्तों मित्रों से आसपास वालों से दबाओ। Thank you very much.